पेस्टिसाइट्स का लोगों की सेहत पे क्या असर होता है ये जानने के लिए हमारी टीम ने पंजाब को चुना क्यूंकि पंजाब का एरिया भारत का दो प्रतिशत मात्र है लेकिन यहाँ देश में इस्तिमाल होने वाले पेस्टिसाइट्स का हिस्सा देश का 15-18 प्रतिशत है आखिर इतनी भारी मात्रा में यह जहरीले पेस्टिसाइट्स क्यों छिड़के जा रहे हैं इसका जवाब दिया खुद एग्रिकल्चरल प्रड़क्ट्स के विक्रेता सुरेंद्र महेश्वरी जी ने पोईजन है जी पोईजन बहुत अगड़ा पोईजन है मोनो क्रोटो भास है अभी युनिवरस्टी ने लिखा है सब जीयों के पर ना यूज करो हमने विस्टिंग काड के पर लिखा हुआ है यूज मत करो इससे कैंसर होता है लेकिन फिर भी ओवेरनेस की कम ही कहलो कुछ भी कहलो तभी लोग डाल रही है जैसे चालिस ग्राम पढ परण चाहिए कंपनी भेड़े गलती करते हैं सबस्ता है हम उसको 100-gram कर देते हैं, फिर उसको 100-gram कर देता है, फिर उसका जो तर्वेंट उसको 200-gram कर देता है, जानी 40-gram बाली 200-gram पढ रही है, तो इतनी ओर्डुस पढ देती है, कंपनीों नहारी एसे दौड लगा रखिया है, सुरंदर जी आपके 80-Litr हो गए हैं, आप 20-Litr और तो आपको मैक्रोवेब मिलने वाला है, आप 1000-Litr कर दो, 200-Litr और कर दो, तो आपको रशिया का रशिया का टूर मिलने वाला है, यह अपने पैर पे आपको लाड़ी मारने वाली बात है, गेहूं तो हमारे बच्चे वो ही खा रहे हैं, वो जिस पे आमने वो सप्रे करव गुर्प्रीत एक समात सेवक है, अपने आसपास के गाउं में लोगों की लगातार गिर्ती सेहत देख, गुर्प्रीत ने एक सर्वे किया पूरी फूर्ट चेन में पैस्टी साइड घुस चुके हैं, सुबा जहर शिड़का जाता है, शाम को सबजी आपके बरतन में होती है, बनने के लिए ये जो सिनेरियो है, ये पूरे पंजाब का है पंजाब के हजारों गाउं में यही हाल है लोगों की सेहत लगातार गिर रही है पहले तो कोई घर ले वर जादवी को सुनते थे कैंसर है, अभी तो हरे एक दुनिया से कैंसर के मिली जाई हालाप इतने खराब है कि राजिस्तान के बीकानेर जिले के एक चैरिटेबल कैंसर असपताल जाने के लिए पंजाब से ट्रेन चलती है कैंसर कहा जाता है काथ पूरी काडि में कैसर की म्रीं पिर्ट मतल्ब कि जब हम जाहरटेशन कराते हैं, सुपतीं में कम निए पर पेपरी थे होता है मोझी कैसर की होते हैं, कोई उसमें मतल्ब की जॉबवाला आद मी नहीं होता ऑप Docuia मेरी च्छाती में गांटें हो गई फिर पूरे शरीर में गांटें ही गांटें हो गई ससुरार वालों ने मुझे मेरी मा के पास छोड़ दिया मेरी मा बहुत तकलीफ से मेरा इलाज करा रही है